गौलियर में लूट की वारदात को अंजाम देने आएं एक्टिवा सवार बदमासों को जब सिरोल थाना पुलिस ने घेरा तो एक आरोपी फरार हो गया जबकि एक को पुलिस ने दबोच लिया है पकड़े गए बदमास से पूचताच में लूट की दो वारदातों का खुलासा हुआ है पुलिस का मानना है कि पकड़े गए लुटेरे से पूचताच के बाद कुछ अन्य वारदातों का खुलासा हो सकता है साथ ही पुलिस फरार आरोपी की तलाश में दविस दे रही है लुटेरे ने बताया कि उसने सबसे पहले एक महिला का पर्स लूटा था उसमें सफल होने से उसके मन में डर निकल गया था गौालियर के सिरोल थाना प्रभारी गजेन धाकर ने बताया कि दो दिन पहले हरदौल गार्डन के पास एक्टिवा सवार दो बदमास डीवी सिटी के पास रहने वाले आजय पुत्र हीरा लाल से जपट्टा मार कर मोबाइल लूट कर फरार हो गये थे बारदात के बाद पुलिस ने लुटेरे को पकड़ने के लिए घटना स्थल के पास लगे सीसी टीवी में तलाश की लेकिन बदमासों का पता नहीं चला लुटेरों को पकड़ने के लिए थाने की एक पुलिस टीम बना कर लगाई गई थी इसी बीच पुलिस लुटेरों की जानकारी कर रही थी कि तभी एक एक्टिवा पर आते दो युवक दिखें जो पुलिस को देखकर वापस बाइक मोर कर भागने लगें जिनका पुलिस ने पीचा किया तो एक बदमास मौके से भाग निकला लेकिन एक को पुलिस ने दबोच लिया पकड़े के बदमास की पहचान मुरार निवासी सूरज राजपूत पुत्र ओमकार राजपूत के रूप में हुई है वहीं दूसरा लुटेरा अभिशेक मौरे अभी फराद है पूछ ताच करने पर पकड़े गए लुटेरे ने बताया कि उसने और उसके साथी ने पहली बार महिला से पर्स लूटा था जिसमें वह कामियाब हुए तो उनके दिल से डर निकल गया था इसलिए दूसरी लुट की वारदात की थी पकड़े गए आरोपी को थाने लाएं तो आरोपी ने दो लुट की वारदात स्विकार करते हुए बताया कि उसने और उसके साथी अभिशेक ने दो दिन पहले एक युवक से मोबाइल लूटा था और इससे पहले पड़ाव इलाके से भी एक्टिवा पर सवार होकर एक लुट की वारदात करना स्विकार किया है पुलिस अबसरों का मानना है कि पकड़े गए लुटेरों से पूछता आज के बाद कुछ अन्य वारदातों का खुलासा हो सकता है हमें अभी खबर आया है कि सिरोल थाने में सिरोल तीया के अन्तरकत एक आरोपी पकर गया है उसे दो मोबाइल बरामत हुई है और एक एक्टिवा गारी सुनने में आए कि उसका एक और पार्टनर है झो भी परार है और उंके खिलाव दो थाने में केसिस्त है एक पराव में है और एक सिरूल में है। अभी जाच जारी है हम पुरी कोशिस करेंगे कि और मोबैल और उनके पार्टनर से हम उनको पकर पाए।